Anyway let it be का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Anyway let it be का मतलब होता है कि वैसे भी इसे रहने दो या कोई बात नहीं इसे छोड़ दो या कोई बात नहीं इसे रहने दो। यानी कि कई बार कोई ऐसी बात होती है जिस पर आपका कोई बस नहीं चलता या जिसमें आप कुछ कर नहीं सकते या जिसको आप बदल नहीं सकते, तो उसके लिए आप कई बार कहते हैं कि ठीक है, अब इसका कुछ कर ही नहीं सकते तो इसको रहने दो या कोई बात नहीं इसको रहने दो या इसको छोड़ो, यानी कि इसके बारे में बात करने का या इस पर कुछ मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं है या इसे समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो उस तरीके की बात कहने के लिए हम कहते हैं Anyway let it be, यानी कि वैसे भी रहने दो या कोई बात नहीं इसे रहने दो या कोई बात नहीं इसे छोड़ दो।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।